तो आपने दोनों एक्विशन को क्या करना है? तो सबसे पहले हम इनको एक्विशन में अर्इंज करेंगे डिवाइड में डिनोर्नेटर में वैलियेबल नहीं होना चाहिए तो सबसे पहले हम इसको एलेमिक करेंगे वह किस type से पर पहले आप चुके हैं उस्सी type से आपने यह part भी करना है तो हम इसको क्या लिख सकते हैं? इस type से लिख सकते हैं? 10지らい हैं 10 multiply 1 divided by x plus y लिख सकती तो 10 की 1 से 10 यहीं बनना है इसी ताइक से यह क्या लिख सकते है 2 multiply 1 divided by x minus y equal to 4 है इसको क्या लिख सकते है 15 multiply 1 divided by x plus y minus 5 multiply 1 divided by x minus y equal to minus 2 यह same है देखिए कि दोनों में दोने question में same जा रहे हैं यह वाली चीजे तो इनको स्कोज कर लेते हैं 1 divided by x plus y is equal to क्या मालेगे और 1 divided by x minus y is equal to मालेगे हम b की ठीक है जहां भी 1 divided by x plus y आएगा वहाँ पर a रखेंगे तो रखते हैं लेखिए इसकी जगहाँ पर रखेंगे a तो 10 की a से multiply 10 a पलस 2 इसकी जगहाँ पर लेखेंगे b तो 2b is equal to 4 equation मनी आपकी simple इसकी जगहाँ पर क्या लेखेंगे a और 15 से multiply 15 a minus 5 की यहां पर क्या लेख सकते हैं b तो क्या बना minus 5 b is equal to minus 2 equation number second हमने अब elimination match की यूज़ करना है बारबार ऐस equation आ चुके हैं तो क्या करेंगे a को eliminate करेंगे एक variable को b को भी कर सकते हैं तो हम a को ही कर रही है दोनों में same बनाना है हमने यहाँ 10 है यहाँ 15 है तो 10 की कितने से multiply करेंगे 15 आए नहीं आ सकता तो दोनों की multiply ऐसा LCM होगा इनका यानिके दोनों का LCM 30 तो 30 यहाँ बनाना है तो इसकी 3 से multiply और यहाँ पर बनाना 30 उपर लिख लेते हैं इदर 30A और 3 से फिर 2 की 6B is equal to 3 की 4 से 12 equation number आपकी 3 हो जाएगी अब 2 से करेंगे 15 की 2 से 30A और 5 की 2 से करेंगे तो minus का 10B is equal to 2 की minus 2 से multiply minus 4 equation number 4 इस तरह से हमने इसको सोर कर रहा है add कर रहा subject तो normal देखने से ही पता लग रहा है बहुत से कुशन आउचके मैं बार-बार बोल रहा हूँ subtract करने से होगा क्योंकि इसको eliminate करना है यह same variable में है same number भी है तो यह minus का यह plus का और यह plus यह क्या को आपका गैंसर तो 10 plus 6 16 भी is equal to 4 और 12 में करके जितो कि यह plus रहुका पार 16 तो यहां से बी की वैलवागे 16 डिवाइड बाइस स्टीं तो क्या यह वी की वैलवागे बाश्पी वन आ चुकी है तो 10A plus 2 multiply 1 is equal to 4 2 की 1 से multiply 2, 2 इदर आके किसी चीज़ का हो जाएगा minus का तो क्या बचा 4 minus 2 it means 2 लिख सकते हैं तो 10 की A से multiply है तो 10 इदर आके किस में जाएगा divided तो 2 divided by 10 जाएगा 1 by 5 तो A और B की value आज के हाँ आपकी तोनों की है ठीक है अब आपने जो स्पोच किया था क्या स्पोच किया था 1 divided by X plus Y किस की equal माना था A के और A की value क्या है 1 by 5 ठीक है और 1 divided by X minus Y किस की equal माना था आपने B के और B की value क्या है 1 है ठीक है तो क्या करेंगे हैं आपर cross multiply करते हैं तो हमारे पास एक और equation बनेगे तो X plus Y की 1 से करेंगे तो X plus Y ही रहेगा equal 5 की 1 से करेंगे तो 5 तो equation number आपकी यह बनेगे 5 3, 4 तक आप चुकी है X minus Y की 1 तो cross multiply करते हैं X minus Y की 1 से X minus Y ही रहेगा और 1 की 1 से 1 ही रहेगा equation number 6 अब दोबारा से इसी type से elimination method दोबारा से implement होगा दो type से थोड़ा lengthy है लेकिन interesting है तो adding करने से ही बातवा रही है adding कर देते है adding करेंगे तो यह Y से Y cancel हो जाएगा क्योंगी यहाँ plus का है यहाँ minus का है तो X और X मिल करके कितना होगा आपका 2X तो 5 और 1 6 X equal to 2 से multiply ही तर आके 2 case में जाएगा divide में तो आपकी X variable की value आ चुकी है X की value आ चुकी है Y की निकाल ली है 5th में रखो या 6th में रखो putting up value of X in equation 1st sorry in equation 5th में रखो 6th में रखो एजिए तो क्या है X plus Y is equal to 5 X की value क्या आपके 3 आपके X कीज़ गयाते आप 3 लिक सकते 3 plus Y is equal to 5 plus 3 left से right side जाएगा तो किसी का हो जाएगा minus का तो आपकी किसकी value आ जाएगी 1 तो X की value 3 आ चुकी है आपकी और Y की value 2 यही आपने क्या करना था soul करना था तो इस type से आपने equation को soul करना है आसा करता हूँ कि आपके equation समझ में आ गया होगा आसके का लाउप में थाइगे लिए खेंगे लुख हैंगे लिवारी मेंच जाएबाएगे झाल झाल